Hello everyone and welcome to the podcast with Potacium Pandey. एक इंस्टाग्राम पोस्ट किसी को कितना हर्ट कर सकता है? एक इंस्टाग्राम पोस्ट की वजह से कोई इंसान किस हद तक ट्रोल किया जा सकता है, specially in the name of religion. सिर्फ एक इंस्टाग्राम पोस्ट आपके खिलाफ लोगों के बीच कितनी नफरत फैला सकता है। This is just a picture of Irfan Pathan with his wife Safabaig. लेकिन इस एक इंस्टाग्राम पोस्ट की वजह से सफ़ा को अचानक इतना हेट क्यों मिलने लगा? Before we start, let me tell you who is Safabaig. Safa की नेशनैलिटी तो इंडियन है, लेकिन उनका बचपन सऊदी में ही बीता है। एक कंजर्वेटिव मुस्लिम फैमिली में पैदा हुई Safa is literally beauty with brain. She is a model, a journalist, executive editor in PR firm and a self-taught nail artist. Safa and Irfan got married in 2016 and उस टाइम सफ़ा सिर्फ 21 साल की थी। इरफान पठान अपने इंस्टाग्राम पर वैसे तो हर तरह की पिक्चर्स शेयर करते हैं, including his profession, his hobbies and his family. But उन्होंने पहले कभी अपनी वाइफ सफ़ा की फ़ोटो किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर नहीं की थी। बट this year उनकी वेडिंग एनिवर्सरी पर, जो कि थर्ड ऑफ फेब को था, उन्होंने पहली बार अपनी वाइफ का फेस रिवील किया था। मिस्टर एंड मिसेस पठान की शादी को लगभग आठ साल हो गए हैं एंड उन्होंने हमेशा अपनी मैरिड लाइफ को प्राइवेट रखने की कोशिश की है, specially on social media. But recently Irfan Pathan अपनी वाइफ के साथ सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव हो गए हैं और ये बात काफ़ी सारे लोगों को, स्पेशली उनके ही रिलीजन के लोगों को, इतनी पसंद नहीं आ रही है। कुछ लोगों का कहना है कि इरफान पठान अपनी वाइफ को इतने सालों तक पर्दे में रखे और अब मॉडर्नाइजेशन के चक्कर में अपनी बीवी का चेहरा रिवील कर दिया। इरफान सर जब पहली बार इंस्टाग्राम पर उनकी वाइफ के साथ की फ़ोटो शेयर किए थे तब भी बवाल हुआ था, दूसरी बार भी हुआ था, तीसरी बार भी हुआ था और लगभग हमेशा ही टारगेट किया जा रहा है। उनके मुसलमान होने पर सवाल उठाए जा रहे हैं, उन्हें शर्म करने की बात की जा रही है। इनफैक्ट इरफान को ये भी कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने रिलीजन का अपमान किया है। ये गलत है इरफान साहब। अल्लाह ताला ने आपको अपनी वाइफ की सुरक्षा के लिए भेजा है, आप उनके लिए खड़े रहें और अपनी बीवी को बुरखा पहनाएं। ये जो लोग आपकी पोस्ट के नीचे बुरका, अल्लाह और मुसलमानों के बारे में गलत बातें कर रहे हैं, इसकी वजह सिर्फ आप हैं इरफान। अल्लाह से डरो सफ़ा। पहले ये बुरखा फुल हिजाब पहनते थे, बिना हिजाब के पोस्ट नहीं करते थे, फेस क्लियर नहीं आने देते थे। पर्दा करो मेरी बहन, आप एक इज्जतदार खानदान से हो। And so on. In 14,000 comments में मेजॉरिटी ऑफ लोगों को इस बात से प्रॉब्लम है कि इरफान पठान ने अपनी वाइफ का फेस रिवील क्यों किया, उन्हें पर्दे में ही रहने क्यों नहीं दिया। What is this hate about?
Sana has the right to do anything she wants. ये उनकी मर्ज़ी होनी चाहिए कि उन्हें बुर्का पहनना है या नहीं। ये उनके हस्बैंड एंड उनकी फैमिली की मर्ज़ी होनी चाहिए कि वो क्या करें। We have no rights and I hope कि उनके लिए ये बिना वजह का हेट भी रुक जाए। वैसे let me know what do you think and see you soon. Bye bye.